नमस्ते, मैं doctor Palak Jaiswal, कंसल्टेंट ब्रेन और स्पाइन सर्जन, Nagpur, आप सबका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। इस चैनल के माध्यम से हम जानेंगे ब्रेन और स्पाइन से संबंधित सभी बीमारियों के बारे में और उनके ट्रीटमेंट के बारे में। इस वीडियो का विषय है ब्रेन ट्यूमर्स। ब्रेन ट्यूमर क्या है? ब्रेन में होने वाली गठान को हम ब्रेन ट्यूमर कहते हैं। ब्रेन ट्यूमर्स दो तरह की होती है। एक होता है प्राइमरी ब्रेन ट्यूमर, जो कि ब्रेन सेल्स से बनते हैं। इनमें से कुछ ट्यूमर बेनाइन होते हैं, जो कि कैंसर सेल से नहीं बनते हैं। ये ट्यूमर टू थर्ड पेशेंट्स में पाए जाते हैं। ये ट्यूमर ऑपरेशन द्वारा निकाले जाने पर साधारणतः वापस नहीं आते और पेशेंट का आउटकम भी अच्छा होता है। दूसरे टाइप का प्राइमरी ट्यूमर होता है मैलिग्नेंट ट्यूमर। ये ट्यूमर कैंसर सेल से बनते हैं, पर समय का ट्रीटमेंट होने से पेशेंट को हम अच्छे रिजल्ट दे सकते हैं। सेकेंड टाइप का ट्यूमर होता है मेटास्टैटिक ट्यूमर। ये ट्यूमर शरीर के अन्य भागों से पैदा होते हैं और ब्रेन में फैल जाते हैं। इस ट्यूमर की ट्रीटमेंट उसके प्राइमरी ट्यूमर के साथ ही की जाती है। अब हम जानेंगे ब्रेन ट्यूमर के लक्षण क्या हो सकते हैं। देखिए, ब्रेन के कई छोटे-छोटे पार्ट्स होते हैं, उनमें से हर एक हिस्से का काम अलग होता है। इसी कारण ब्रेन ट्यूमर के लक्षण ब्रेन में उसकी लोकेशन पर निर्भर करते हैं। उसी तरह ब्रेन ट्यूमर कितना बड़ा है, कितने तेज़ी से बढ़ रहा है, इन सभी बातों से ब्रेन ट्यूमर के लक्षण बदलते हैं। पहला सबसे आम लक्षण है सिर दर्द। सिर दर्द पूरे सिर में हो सकता है। सिर दर्द सुबह-सुबह ज़्यादा हो सकता है। कई बार वोमिटिंग के साथ भी सिर दर्द होता है और वोमिटिंग के बाद सिर दर्द कम होता है। चलने में दिक्कत होना, बात करने में या सोचने में परेशानी होना, ये भी ब्रेन ट्यूमर के लक्षण हो सकते हैं। मिर्गी या सीजर्स का भी का-, एक कारण ब्रेन ट्यूमर हो सकता है। कुछ पेशेंट्स में कॉग्निटिव और इमोशनल लक्षण भी दिखाई दे सकते हैं, जैसे कि बर्ताव में बदलाव होना, कन्फ्यूजन, याददाश्त कम होना या चिड़चिड़ापन होना, डिप्रेशन इत्यादि। दूसरे कुछ जनरल लक्षण जैसे कमजोरी होना, चक्कर आना, दिखने में प्रॉब्लम होना, ये सब भी कभी-कभी ब्रेन ट्यूमर्स के लक्षण हो सकते हैं। अगर आपको इनमें से कोई भी लक्षण दिखाई दे तो आप अपनी नज़दीकी न्यूरोसर्जन से संपर्क करें। याद रखें, जल्दी ट्रीटमेंट करने पर पेशेंट का आउटकम अच्छा हो सकता है। इस विषय में और जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।